नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Dhunuchi Aarti में। दोस्तों आज मैं जो है आप लोगों को दुर्गा पूजा के दशोपचार विधि के बारे में ये पीडीएफ वाला बताने वाला हूँ, जो कि आप में से ज़्यादातर लोगों का ये रिक्वेस्ट था कि जो पीडीएफ के माध्यम से जैसे पढ़ के मैं सुनाता हूँ, कई सारे जो पूजा पद्धति है वो मैं इस बार भी दुर्गा पूजा के पहले भी एक बार आप लोगों को पढ़ के सुनाऊँ। तो मैं यहाँ पर दशोपचार, इसमें एक्चुअली आप द्वादश उपचार भी बोल सकते हैं इसे, पर ये जो है मूल रूप से मैंने यहाँ पर दशोपचार विधि के हिसाब से ही जो है ये वाले मैंने सेलेक्ट किए हैं। षोडशोपचार या अष्टादश उपचार इसमें मैंने नहीं रखा, यानी स्नानी आदि इसमें मैंने नहीं रखा है, क्योंकि सभी लोग पूजा कर पाए यही मेरा उद्देश्य रहता है। मैं हमेशा इसलिए ज़्यादातर कहता हूँ कि साधारण पूजा जो है वो दशोपचार विधि से होती है। देखिए दोस्तों, अष्टादश उपचार से अगर आप कर पाते तो बहुत अच्छा है, आप जो है, वरना षोडश उपचार से करिए, षोडश उपचार से नहीं कर पा रहे तो आप दशोपचार से करिए। दशोपचार जो होता है वो सभी के लिए, मतलब महापूजा में भी दशोपचार किए जा सकते हैं, और जो साधारण गृहस्थ तौर पर जो है जो पूजन कर रहे हैं वो भी दशोपचार कर सकते हैं। पर अगर दशोपचार भी नहीं कर रहे हैं, कर पा रहे हैं, तो आप सप्त उपचार से जो है पूजन कर सकते हैं। तो अष्टादश उपचार जो है वो महापूजा के एक विषय में आ जाते हैं। वैसे तो 28 और 32 उपचार महापूजा के विषय में आते हैं, उससे संक्षिप्त हो गया, मतलब अष्टादश और षोडश उपचार जो है ना, जो है ना उससे उसका संक्षिप्तकरण आप बोल सकते हैं। तो अष्टादश और उपचार या षोडश उपचार से जो है महापूजन किया जा सकता है। अगर जो है षोडश उपचार और अष्टादश उपचार संभव नहीं हो रहा है तो जो है महापूजा हो या फिर साधारण गृहस्थ पूजा हो, वो दशोपचार से किए जा सकते हैं और दशोपचार से सभी पूजा कर सकते हैं। इसलिए मैं ज़्यादातर आप लोगों को जब भी बताता हूँ दशोपचार विधि के बारे में बताता हूँ। हाँ, दशोपचार में कुछ उपचार बढ़ जाते तो उसे द्वादश उपचार भी कहा जा सकता है, पर मूल रूप से उसकी भावना जो होती है, मतलब उसके मेन जो उपचार होते हैं वो दशोपचार विधि में ही आते हैं। तो दशोपचार के हिसाब से ही जो है मैं यहाँ पर आप लोगों को बताने वाला हूँ। दोस्तों दशोपचार सभी कर सकते हैं, मैं फिर से आप लोगों को ये कहता हूँ, दशोपचार विधि जो है वो सभी लोग कर सकते हैं, साधारण गृहस्थ से लेकर जो महापूजा कर रहे हैं सभी। षोडश उपचार अष्टादश उपचार सभी के लिए करना संभव ना भी हो सकता है, पर दशोपचार सभी के लिए है। और साधारण गृहस्थ जो है वो अगर दशोपचार नहीं कर पा रहे हैं तो वहां पर जो है वो सप्तोपचार या पंचोपचार कर सकते हैं। महापूजा वैसे कम से कम दशोपचार से आपको करना ही होगा, कम से कम दशोपचार विधि जो है वो महापूजा के विधि में आएगा ही, वरना वो महापूजा नहीं कहा जाएगा। अगर दशोपचार विधि के साथ जो है वो पूजा कार्य यानी कि पूजा कृत्य जो है वो नहीं किया जाएगा कम से कम, तो उसे महापूजा के पूजन जो है वो नहीं कहा जाएगा। तो इसलिए कम से कम दशोपचार पूजन करना ही होगा। इसलिए मैं कहता हूँ ना कि गृहस्थ हो या फिर कोई भी बड़े तौर पर पूजन कर रहे तो हमेशा उनका दशोपचार विधि का आयोजन होना चाहिए। दशोपचार के उपचार इतने कुछ बड़े भी नहीं होते। तो सबसे पहले जो है शुभारंभ मंगल प्रार्थना। ओम सर्वमंगल मंगल्यं वरेण्यं वरदं शुभं नारायणं नमस्कृत्यं सर्वकर्माणि कार्यत। मैं यहाँ पर जो है बिल्कुल सिर्फ ज़रूरी चीज़ों को ले रहा हूँ, वरना वीडियो क्या होता है बहुत लंबा हो जाता है, फिर आप लोग कहते हैं कि वीडियो बहुत लंबा हो गया है, हम लोग कंफ्यूज हो गए। तो मैंने यहाँ पर आचमन आदि पवित्रीकरण ये सब कुछ आप लोगों को पता है, ज्योति प्रज्वलन, धूप आदि प्रज्वलन, धूपाग्नि आदि प्रज्वलन, मैंने उन सारी चीज़ों को इसमें नहीं रखा है। जो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है सभी के लिए जानना, मैंने केवल मात्र यहाँ पर वही चीज़ों को रखा है। तो ये शुभारंभ मंगल प्रार्थना, ओम सर्वमंगल मांगल्यं वरेण्यं वरदं शुभं नारायणं नमस्कृत्यं सर्वकर्माणि कार्यत। श्री हरि नारायण विष्णु को जो है प्रणाम करके उन्हें साक्षी रखकर सर्वकर्म जो है वो किए जाते हैं। गंधादि अर्चन, ओम एतस्मै वं गंधेभ्य नमः। गंधादि अर्चन का अर्थ होता है धूप दीप से लेकर जो है आपने जो गंध पुष्प या गंध पुष्प आदि जो है अपने पुष्प पात्र में सजाया है उनका अर्चन करना। ये जो है ये एक तरह से वनस्पति देवता का अर्चन होता है, मतलब प्रकृति अर्चन आप बोल सकते हैं कि धूप आदि भी वो भी वनस्पति का ही एक अंश होता है। और घी आदि जिससे हम दीपक जला रहे हैं, इसमें नैवेद्य का अर्चन नहीं होगा। बहुत सारे लोग कहते हैं कि नैवेद्य का अर्चन होगा या नहीं, नहीं, नैवेद्य का कोई अर्चन नहीं होगा इसमें। गंधादि अर्चन ना, मैं यहाँ पर एक बात बता देता हूँ, गंधादि अर्चन कई लोग जो है वो पहले कर लेते हैं, उसके बाद धूप दीप प्रज्वलन करते हैं, पर धूप दीप प्रज्वलन करके भी जो है आप गंधादि अर्चन कर सकते हैं। आ, मुझे लगता है वो ज़्यादा ही सही होगा शायद। धूप दीप अगर आप प्रज्वलन कर लेंगे, धूप ज्योति धूपा मतलब धूपाग्नि और दीप ज्योति प्रज्वलन करने के बाद आप जो है गंधादि अर्चन करते हैं तो वो ज़्यादा सही रहता है। पर कई मत के अनुसार जो है, देखिए मत ना बहुत सारे हैं, अब आप कौन सा लेंगे ये आपके ऊपर निर्भर करता है। ये सारी चीज़ें मैं हमेशा आप लोगों को बता दूंगा, ऐसा नहीं होता है, सभी के अपने अपने मत होते हैं, सभी के अपने अपने भावना होते हैं, हर किसी के मन अलग है। मेरे साथ हर किसी के मतलब ऑर्डर जो है वो आपको फॉलो करना है, पर ऐसा नहीं है कि मेरे मत के साथ हर समय आप लोगों के सारे मत मिले। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हम लोग तो इस तरह से करते हैं, तो हाँ बिल्कुल मत में जो है ना अंतर हो ही सकता है, विषय जो है उसमें परिवर्तन ना हो, ये ज़रूरी है। तो गंधादि अर्चन जो है ओम एतस्मै वं गंधेभ्य नमः, एत गंधपुष्पे गंधेभ्य नमः, एत गंधपुष्पे एतदधिपतय वनस्पतये नमः, एत गंधपुष्पे एतद् अधिपतय देवाय श्री विष्णवे नमः, एत गंधपुष्पे एतद् संप्रदानाय सर्वपूजनीय देव दिव्यै नमः, ये कह के हो जाता है गंधार्चन। तो गंधार्चन जो है आ, आपको करना है। गंधार्चन जैसे मैंने आपको बता दिया कि कई लोग जो है धूप दीप आदि प्रज्वलन करके करते हैं, पर कई लोग गंधार्चन करके जो है धूप दीप प्रज्वलन करते हैं, तो ये आप लोगों के ऊपर निर्भर करेगा।
ये आप लोगों को दिखाई दे रहा है ना दोस्तों, मुझे लगता है कुछ लाइट जो है ना वो रिफ्लेक्ट कर रहा है थोड़ा बहुत, तो I think आप लोगों को दिखाई दे रहा है। कलश स्थापना, कलश स्थापना में जो है अब जो है कलश को पंचगुड़ी पांच सस्य अष्टदल कमल पर बैठाकर स्पर्श करके बोले, यानी कि जो कलश है अब जो है उसे जैसे जल भर के आदि उसमें सर्व औषधि महा औषधि ये सब कुछ देकर जो है जिस तरह का कलश की जो है ना कलश स्थापना की नियम है वो करके आपको स्थिरकरण करना है। इसमें बोलना है स्थंग स्थिंग स्थिर भव ओम सर्वतीर्थोद्भवं बारी सर्वदेव समन्वितम इमं घटं समारुज्य दृष्ट देवी गणेशः। देवी पूजा है तो देवी गणई होगा। यहाँ पर मैंने पंचदेवता पूजन या गौरी गणेश पूजन नहीं लिखा है। बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा है कि क्या केवल गणेश अंबिका पूजन करना काफ़ी होता है या फिर जो है पंचदेव पूजन करना ज़रूरी होता है। वैसे तो नियम के अनुसार पंचदेव स्मार्त मत की, क्योंकि ये वैदिक मत की पूजा है, तो इसमें जो है आपको दोस्तों पंचदेव पूजन ही करना चाहिए। जैसे कि कई जगह पर जैसे कि केवल लौकिक मत से या फिर जो है आगमोक्त मत से केवल गणेश अंबिका पूजन करते हैं, पर क्योंकि ये वैदिक पूजा है तो इसलिए यहाँ पर आपको पंचदेव की पूजा ही करना चाहिए। तो पंचदेव की पूजा के बाद जो है कलश स्थापना के बाद पंचदेव के पूजन होंगे, पंचदेवता के श्री गणेश जी के पूजन होंगे, सूर्यदेव के पूजन होंगे, श्री हरि विष्णु के पूजन होंगे और जो है शिव जी और माता रानी के पूजन होंगे। कई जगह पर जो है विष्णु जी के साथ लक्ष्मी जी के पूजन भी किए जाते हैं, क्योंकि लक्ष्मी जी को श्री माना जाता है, यानी कि हर कार्य में समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। तो ये सारे पूजन आपको करने के बाद अब जो है आपको मानस उपचार में आना है। तो मानस उपचार में जो है मानस उपचार पूजन, ये देखिए मानस उपचार पूजन है दोस्तों, ये जो है ना मानस उपचार पूजा है। तो इसमें आपको बोलना है आज हम, आप पंचोपचार मानस उपचार भी कर सकते हैं, पर क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बना दिया है तो मुझे लगा कि यही आप लोगों को बता देना सही रहेगा। तो इसमें जो है इसमें आपको बोलना है आचमम अमृत नैव स्थानि स्नानियं तेन च स्मृतम आकाशतत्त्वं वस्त्रं स्यात् गंधतत्त्वं गंध गंध स्यात् आचमम अमृतेनैव स्नानीयं ते, तेन च स्मृतम् आकाशतत्त्वं वस्त्रं स्यात् आकाशतत्त्वं वस्त्रं स्यात् गंध स्यात् क्षितितत्त्वकम् गंध स्यात् क्षिति गंध स्मात क्षिति तत्वकम। ये एक्चुअली ना ये लाल रंग से लिखा है ना, इसलिए थोड़ा पढ़ने में असुविधा हो रही है दोस्तों। चित्त्यं प्रकल्पयेत पुष्पं धूपं घ्राण प्रकल्पयेत तेज तत्वं च दीपार्थं नैवेद्यं स्यात् शुधाबुधि शुधामुधि अनाहत ध्वनि घंटा वायु तत्त्यं च चामर। ये ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया है, आप वहां से भी थोड़ा चेक कर ले सकते हैं। आचमम अमृतेनैव स्नानीयं तेन च स्मृतम् आकाशतत्त्वं वस्त्रं स्यात् गंध स्यात् क्षितितत्त्वकं चित्त्यं प्रकल्पयेत पुष्पं धूपघ्राणा प्रकल्पयेत तेजतत्त्वं च दीपार्थ नैवेद्यं स्यात् शुदामुद सुदामवधि अनाहत ध्वनि घंटा वायु तत्वं च चामर। श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। ये हो जाता है मानस उपचार पूजा। अब इसके बाद जो है आचमनी से हम शुरू करेंगे माँ की प्रधान पूजा। ये मूल पूजा है। ध्यान मंत्र मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है, आप जटायूट समायुक्त ये वाला ध्यान मंत्र बोल सकते हैं और यही बोलना चाहिए। ध्यान मंत्र असल में ना वही होता है, या फिर कई लोग केवल मूल मंत्र जैसे कि जयंती मंगला काली आदि बोल के भी करते तो ठीक है, अगर कोई उतना ही बोल कर कर पाता है तो वो भी चलेगा, कोई समस्या उसमें नहीं है। पर जटायूट समायुक्त अगर आप बोल पाते ये वाला पूरा ध्यान मंत्र तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो आचमनीय में जो है ओम एतश्वै बंग आचमनीय दकाय नमः एतगंध पुष्पे आचमनीय दकाय नमः एतगंध पुष्पे एतदधिपतय देवाय श्री विष्णवे नमः एतगंध पुष्पे एतद संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा देव्यै नमः। ओम मंद्याकिन्यास्तु जद्वारी सर्व पाप हरं शुभं गृहाणाचमनीयं तं मया भक्ता निवेदितम् इदम आचमनीयं श्री श्री भगवती दुर्गा देव्यै नमः। आचमनीय जो है प्रदान कर दे। आचमनीय देने के बाद जो है मैंने यहाँ पर, क्योंकि मैं दशोपचार से साधारण विधि से दिखा रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पर आसन पाद्य आदि नहीं लिखा है। आसन वैसे अगर आप जो है आपके घर में माँ की नित्य प्रतिष्ठा है तो वहाँ पर आसन देने की कोई विषय नहीं है, आप पाद्य अर्घ दे सकते हैं। मैंने यहाँ पर नहीं लिया है क्योंकि दशोपचार विधि में मैं ये दिखा रहा हूँ, साधारण जो पूजा विधि है दशोपचार से। तो आचमन के बाद आचमन ना देना ही होगा आपको। आचमन हाथ मुंह धोने का जल होता है दोस्तों, तो आप पाद्य तक मतलब पैर धोने के जल देने के बाद आचमन दे सकते हैं अगर आप पाद्य से शुरू करना चाहते हैं। पर आप दूसरे स्नानीय दे, आप पाद्य जल दे या फिर दूसरे अर्घ के जल आदि दे या ना दे, आपको जो है आचमनीय देना ही होगा क्योंकि पुनराचमनीय के विषय जो है वो बाद में आ ही जाएंगे। तो आचमनीय कॉमन है, आचमनीय आपको देना ही होगा। शंखाभरण, ओम एतश्वैवं शंखा आभरणाय नमः। ये शाखा जिसे हमारे यहाँ पर सुहाग के चूड़ी कहे जाते हैं, आपके वहाँ पर जो है आप वो बोल सकते हैं। एतगंध पुष्पे शंख आभरणाय नमः। एतगंध पुष्पे एतदधिपतये देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगंध पुष्पे एतत् संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य नमः। इदं शंख आभरणं श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य नमः। प्रवाल आभरण एत ओम एतश्वैवं प्रवाल आभरणाय नमः। इसे पला कहा जाता है, ये भी सुहाग की चूड़ी होते। एतगंध पुष्पे प्रवाल आभरणाय नमः। एतगंध पुष्पे एतदधिपतये देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगंध पुष्पे एतत् संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य नमः। इदं प्रवाल आभरणं श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। स्वर्ण आभरण, ओम एतश्वैवं स्वर्ण आभरणाय नमः। एतगंधपुष्पे स्वर्ण आभरणाय नमः। एतगंधपुष्पे एतदधिपतये देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगंधपुष्पे एतत् संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। ओम दिव्यरत्न समायुक्तं वह्नि भानु समप्रभा गात्राणि शोभयिष्यन्ति अलंकार सुरेश्वरी। इदं स्वर्ण आभरणं श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। रजत आभरण, ओम एतश्वैवं रजत आभरणाय नमः। एतगंधपुष्पे रजत आभरणाय नमः। एतगंधपुष्पे एतदधिपतये देवाय श्री विष्णवे नमः।
एतगन्धपुष्पे एतद् सम्प्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। ओं दिव्यरत्नसमायुक्तं वह्निभानुसमप्रभा गात्राणि शोभयिष्यन्ति अलंकार सुरेश्वरी। इदं रजत आवरणं श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। नेत्रांजना यानी कि काजल जो है। ओमेतश्वैवं नेत्रांजनाय नमः। एतगन्धपुष्पे नेत्रांजनाय नमः। एतगन्धपुष्पे एतदधिपतय देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगन्धपुष्पे एतत् सम्प्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। इदं नेत्रांजनं श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। सिन्दूर ओं एतश्वैवं सिन्दूराय नमः। एतगन्धपुष्पे सिन्दूराय नमः। एतगन्धपुष्पे एतदधिपतय देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगन्धपुष्पे एतत् सम्प्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। इदं सिन्दूरं श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। गन्ध चन्दन ओं एतश्वैवं गन्धाय नमः। एतगन्धपुष्पे गन्धाय नमः। एतगन्धपुष्पे एतदधिपतय देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगन्धपुष्पे एतत् सम्प्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। श्रीखण्डचन्दनं दिव्यगन्धाढ्यं सुमनोहरं विलेपनं सुरेश्वरि चन्दन प्रतिगृहतम् एष गन्ध श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। पुष्प ओं एतश्वैवं सुपुष्पाय नमः। एतगन्धपुष्पे सुपुष्पाय नमः। एतगन्धपुष्पे एतदधिपतय देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगन्धपुष्पे एतद् सम्प्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। ओं सुगन्ध ओं सुगन्धिनि सुपुष्पाणि देशो कालद् भवानि च मया नीतानि पूजार्थ पुष्पाणि प्रतिगृहतम् एष सचन्दन पुष्पं श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। बिल्लपत्रम् ओम एतश्वैवं बिल्लपत्राय नमः। एतगन्धपुष्पे बिल्लपत्राय नमः। एतगन्धपुष्पे एतदधिपतय देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगन्धपुष्पे एतद् सम्प्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। एतद् सचन्दन बिल्लपत्रं श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। अक्षत ओम एतश्वैवं गन्ध अक्षताय नमः। एतगन्धपुष्पे गन्ध अक्षताय नमः। एतगन्धपुष्पे एतद् अधिपतय देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगन्धपुष्पे एतद् सम्प्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। ओम श्वेततण्डुल संयुक्तं कुङ्कुमेन विराजितम् अक्षतान गृ-, गृह्यतं देवी गृह्यतं देवी मातेश्वरी नमस्तुते। एतद् गंध अक्षत श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। कमल पुष्प, कमल पुष्प अगर आप लोग, अ, प्रतिदिन, अ, दे पाते, मतलब एक ही दे पाते तो भी काफ़ी है। बहुत सारे लोगों ने पूछा है कि कितना देना चाहिए, हमें अट्ठाईस एक सौ आठ देना चाहिए। नहीं, प्रतिदिन दे रहे तो आठ दे सकते या फिर एक भी दे सकते हैं। दो दीजिए, दो दे दीजिए, अच्छा रहेगा। जोड़े में देते हैं तो अच्छा रहता है सब कुछ। ओमेतश्वैवं कमल पुष्पाय नमः। गंध पुष्पे कमल पुष्पाय नमः। गंध पुष्पे एतदधिपतये देवाय श्री विष्णवे नमः। गंध पुष्पे एतत् संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्ये नमः। एष चंदन, एष सचंदन कमल पुष्प अ श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य नमः। जबा पुष्प ओम एतश्वैवं जबा पुष्पाय नमः। एतगंध पुष्पे जबा पुष्पाय नमः। एतगंध पुष्पे एतदधिपतये देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगंध पुष्पे एतत् संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य नमः। एष सचंदन जबा पुष्प श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य नमः। पुष्पमाला ओम एतश्वैवं पुष्पमालाय नमः। एतगंध पुष्पे पुष्पमालाय नमः। एतगंध पुष्पे एतदधिपतये देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगंध पुष्पे एतत् संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः।
ओम सूत्रेण कर्तितं माल्यं नानापुष्पसमन्वितं श्रीयुक्त शोभणं माल्यं गृहाण भगवती। इदं पुष्पमाल्यं श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्ये नमः। बेलपत्रमाल्य ओम एतश्वैवं श्रीफलपत्रमाल्ये नमः। एतगन्धपुष्पे श्रीफलपत्रमाल्ये नमः। एतगन्धपुष्पे तदधिपतये देवाय श्रीविष्णवे नमः। एतगन्धपुष्पे एतद सम्प्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्ये नमः। इदं श्रीफलपत्रमाल्यं श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। Dhunuchi Dhoop ओम एतश्वैवं धूपाय नमः। एतगन्धपुष्पे धूपाय नमः। एतगन्धपुष्पे एतदधिपतये देवाय श्रीविष्णवे नमः। एतगन्धपुष्पे एतत् सम्प्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै नमः। ॐ वनस्पतिरसो दिव्यगन्धाढ्य सुमनोहर मया निवेदित भक्ता धूपहयं प्रतिगृह्यतम्। एष गुग्गुलदशाङ्ग श्री श्री भगवती दशाङ्ग धूप श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै निवेदयामि। ओम वनस्पति रसो दिव्य गंधर्व आसुर भोजन मया निवेदित भक्ता धूपहयं प्रतिगृह्यतम्। एष धूप, एष धूप या पर यहाँ पर भी आप जो है बोल सकते हैं दोस्तों, एष घृत सहित सुगंध धूप, सुगंध धूप श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य निवेदयामि। ये कहते हुए आपको 10 बार घुमाना है। इसके बाद हस्त प्रक्षालन करना है, पुनराचमनीय प्रदान। अब उमेतश्वैवं पुनराचमनीय दकाय नमः। एतगंध पुष्पे पुनराचमनीय दकाय नमः। एतगंध पुष्पे एतदधिपते देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगंध पुष्पे एतद संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य नमः। ओम मंद्याकिन्यास्तु जद्वारी कर्पूरादि सुभाषितं गृहाण पुनराचमनीय मया भक्ता निवेदितम। पुनराचमनीय जब दे रहे हैं तो उसमें कपूर सुवासित होना चाहिए, बहुत सही रहता है। इदं पुनराचमनीय दकम श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य नमः। दीप उमेतश्वैवं प्रज्वलित दीपाय नमः। एतगंध पुष्पे प्रज्वलित दीपाय नमः। एतगंध पुष्पे एतदधिपतये देवाय श्री विष्णवे नमः। एतगंध पुष्पे एतद संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य नमः। कार्पासवर्ती संयुक्तं घृतयुक्तं मनोर मनोहरं तमोनाशकरं दीपं गृहाण परमेश्वरी। एष दीप श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै निवेदयामि। दीप के बाद हस्त प्रक्षालन, इसके बाद जो है पुष्पांजलि। ये पुष्पांजलि के बारे में कई लोगों का आपका आप लोगों ने कई लोगों ने मुझसे पूछा कि पुष्पांजलि जो है वो षोडशोपचार पूर्ण होने के बाद देना चाहिए या फिर धूप दीप प्रदान के बाद, क्योंकि कई जगह पर ये देखा जाता है। एक्चुअल क्या होता है, अगर आप लोग जो है केवल नैवेद्य मतलब शर्करा नैवेद्य आदि या फिर जो है केवल मात्र अमान्य चावल के नैवेद्य आदि दे रहे हैं तो उसमें जो है आप नैवेद्य और धूप दीप के बाद नैवेद्य और पुनराचमनी देकर जो है पुष्पांजलि दे सकते हैं। पर उसके साथ साथ जैसे कि आप लोग भोग नैवेद्य आदि प्रदान कर रहे हैं तो उसमें आपको धूप दीप के बाद पुष्पांजलि करके भोग नैवेद्य करने के बाद जो है पुनराचमनीय आदि तेजस आदि ये सब कुछ देकर फिर जो है आरती से पहले आपको पुष्पांजलि प्रदान करना चाहिए दोस्तों। तो ये हो जाता है आरती के पहले एक्चुअली जो है ना 3 बार पुष्पांजलि देना ही होता है। तो यहाँ पर जो है यही विधि है कि भोग नैवेद्य अगर आप दे रहे हैं तो आप पहले पुष्पांजलि कर लीजिए, यानी कि धूप दीप के बाद। और अगर केवल नैवेद्य आदि फल मूल केवल दे रहे हैं तो आप जो है धूप दीप के बाद नैवेद्य आदि देकर फिर पुष्पांजलि करके आप आरती कर दीजिए एक साथ।
तो मुझे लगता है ये कंफ्यूजन आप लोग समझ गए हैं। बहुत सारे लोगों का ना छोटे छोटे एक्चुअली कई सारे मत है ना, कई सारे विधि, कई सारे पद्धति, कई लोगों के अपने अपने कुछ विषय जुड़ जाते हैं उसमें, तो इस ये सारी चीज़ें होते रहते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए एक ज़रूरी विषय जो कि पत्र जो है, पत्र जो है हमेशा पत्र के साथ पुष्पांजलि केवल कलश के ऊपर या ताम्र पात्र में ही देना चाहिए। भोग नैवेद्य उमामान्यं घृत से युक्तं फलताम्बूल सुशोभितं मया निवेदित भक्ता नैवेद्यं प्रतिगृह्यतम् एतद् नैवेद्यं श्री भगवती दुर्गा देव्यै निवेदयामि। पानीय जल सहित ओम प्राणाय। अब जो है ये मुद्रा प्रदर्शन करते हुए या फिर जल घुमाते हुए ओम प्राणाय स्वाहा, अपानाय स्वाहा, व्यानाय स्वाहा, समानाय स्वाहा, पंचवायु जो है ये ओम उदानाय स्वाहा। <clears throat> यहाँ पर एक छोटी सी गलती है दोस्तों, ओम प्राणाय स्वाहा, अपानाय स्वाहा, ओम व्यानाय स्वाहा, ओम उदानाय स्वाहा और लास्ट में जो है ओम समानाय स्वाहा होगा। समानाय स्वाहा जो है वो सबसे लास्ट में होता है, यहाँ पर लिखने में थोड़ी सी गलती हो गई है। तो पुनराचमनीय जिस प्रकार से देना होगा दोस्तों, मैंने तो वो बता दिया है आप लोगों को पहले ही। आ, एक ही है मंत्र आदि एक ही है, तो यहाँ पर मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ। तेजस आधार जो है वो अब आपको देना है। तेजस आधार में उमेतश्वैवं नारिकेल सहित तेजसाधाराय नमः। आप शवस्त्र बोल सकते हैं, शभोज्य बोल सकते हैं। शभोज्य का मतलब होता है, मतलब एक फल आपको देना ही होता है। तेजस जब आप निवेदन कर रहे हैं माँ को, और उसमें आपको एक फल कम से कम देना ही होता है, तो नारियल सबसे उत्तम होता है। आप पंचफल भी दे सकते हैं इसके साथ, और जो चावल आदि, सब्जी आदि, मसाले आदि देकर जो है तेजस प्रदान किए जाते हैं वो भी दे सकते हैं, वस्त्र के साथ भी दिए जा सकते हैं। तो उसमें कहा जाता है शवस्त्र, जब भोज्य दे रहे हैं तो शभोज्य, और जब जो है फल आप दे रहे हैं केवल मात्र नारियल, तो उसमें नारियल नारिकेल सहित या फिर श्रीफल सहित भी आप बोल सकते हैं दोस्तों। कम से कम एक फल आपको देना ही होता है। कभी भी तेजस जो है ना खाली नहीं दिए जाते हैं, तो उसमें कुछ ना कुछ आपको देना ही होता है। तो ओम एतश्वैवं नारिकेल सहित तेजसाधाराय नमः, एत गंधपुष्पे नारिकेल सहित तेजसाधाराय नमः, एत गंधपुष्पे, यहाँ पर नमः दो बार हो गया है, ठीक कर देते एक बार। आ, आ, तेजसाधाराय नमः, एतगन्धपुष्पे एतदधिपते देवाय श्रीविष्णवे नमः, एतगन्धपुष्पे एतद् संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गादेव्य नमः, एतद् नारिकेल सहित तेजसाधारं श्री श्री भगवती दुर्गादेव्य नमः। चामर व्यजन, चामर व्यजन यहाँ पर जो है ना ताल वृंत जो है, ताल वृंत के जो पंखे या फिर आपके वहाँ पर जो भी पंखे मिलते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि चामर तो बहुत महंगा होता है दादा, वो लेना थोड़ा मुश्किल होता है। हाँ बिल्कुल, आप ताल वृंत या फिर आपके वहाँ पर जो भी प्रादेशिक पंखे मिलते हैं ना, जो गर्मी के दिनों में हमारे दादी लोगों के समय वो लोग आ, आ, मतलब आ, आ, रखते थे अपने पास हर समय। मेरी दादी तो जो है ना वो हर समय जो है वो रखा करती थी वो पंखा जो है ताल वृंत के पंखे।
ताल पत्ते से बनते थे वो पंखे, और उसमें कपड़े आदि लगा कर ना बहुत सुंदर वो बना लेते थे खुद भी। तो वो वाले पंखे ही जो है ना आप माँ को व्यजन के लिए ले सकते हैं। तो इसमें जो है ओम एतस्वैवं व्यजन उपचाराय, जब आप पंखे दे रहे हैं तो वहाँ पर आप व्यजन उपचाराय बोलिएगा, और चामर दे रहे हैं तो चामराय बोलिएगा। एक्चुअल क्या होता है, आजकल जो चामर मिल रहे हैं ना वो लाइलन का हो रहा है, जो कम दाम में मिल रहा है वो बिल्कुल मत लीजिएगा। अगर सही वाले चामर ले पाते तो अच्छा है, वरना जो है वो तालवृंत का पंखा आदि ही लीजिएगा, वो सबसे श्रेष्ठ होता है। ओम एतस्वैवं व्यजन उपचाराय नमः, एतगंधपुष्पे व्यजन उपचाराय नमः, एतगंधपुष्पे एतदधिपतये देवाय श्री विष्णवे नमः, एतगंधपुष्पे एतद संप्रदानाय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य नमः, एतद व्यजन उपचारा एतद व्यजन उपचाराय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य नमः। ये कह के जो है आप माँ को थोड़ा सा व्यजन करिए, यानी कि हवा करिए दस बार जो है। उसके बाद जो है आरती करें। आरती के बारे में मैं यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ, आरती के ऊपर मैंने ऑलरेडी दो वीडियो जो है वो बता दिया है। सरल आरती के वहाँ पर जो है मैंने डिटेल्स में मंत्र आदि भी वहाँ पर दे दिया है दोस्तों। धूनो पुराणों में जो है आपको बोलना है श्री श्री भगवती दुर्गा देवी यज्ञ धूप समर्पयामि, या फिर श्री श्री भगवती दुर्गा देवी यज्ञ धूप स्वीकार करें। इस प्रकार से भी जो है आप धूनो पुराणों अनुष्ठान कर सकते हैं। जय माँ जय माँ ये भी बोल सकते हैं, चाहे तो उसमें वनस्पति रसो दिव्य भी बोल सकते हैं, कोई समस्या उसमें नहीं है, मत पर बोलने की ज़रूरत नहीं होती है वहाँ पर। वहाँ पर जो है यही श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य यज्ञ धूप समर्पयामि ये बोल के भी अब हवन आदि जो संक्षिप्त रूप में नित्य करते हैं ना ये धुनुची पात्र आदि में, उसमें भी जो है इस प्रकार से जो है श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य यज्ञ धूप समर्पयामि, या फिर जो है जो लोग स्वाहा भी कहते हैं कि श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य यज्ञ श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य स्वाहा, इस प्रकार से जो है वो करते हैं। और आ, हमारे यहाँ पर जैसे धुनों पुराणों का चलन जो है ना वो बहुत विशेष है। धुनों पुराणों का मतलब होता है आत्मशुद्धि। तो नित्य दिन आप होम आदि नहीं कर पा रहे तो आप जो है इस प्रकार से माँ को आप धुनो आहुति अवश्य दीजिए। धुनो गुग्गुल जो है वो आपको आहुति देना चाहिए, तो उसमें श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य यज्ञ धूप समर्पयामि बोल सकती है, या फिर श्री श्री भगवती दुर्गा देवी यज्ञ धूप स्वीकार करे। धूप सेवा या फिर धूप नैवेद्यम आदि देने के लिए ओम वनस्पति रसोद्भूत गंधाढ़ गंध उत्तम आग्रेय श्री श्री भगवती दुर्गा देव्यै धूप हयंग प्रतिगृहतम गृहतम ये होगा। ओम वनस्पति रसो दिव्य गंधाढ़ सुमनोह गंध उत्तम आग्रेय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्य धूप हयंग प्रतिगृहतम एष धूप श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै आघ्रपयामि। इसमें जो है आपको आघ्रपयामि बोलना है। धूप नैवेद्यम या फिर धूप सेवा आप जब कर रहे हैं तो उसमें जो है आपको धूप आघ्रपयामि बोलना है। ओम वनस्पति रसोद्भूत गंधाढ़ गंध उत्तम।
आग्रेय श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै धूप हयं प्रतिगृह्यतम एष धूप श्री श्री भगवती दुर्गा दिव्यै आघ्रपयामि। धूप सेवा मौन रहकर और श्वास को रोककर निवेदन करें। दस बार घुमाएं आप या फिर सात बार घुमा सकते हैं। उसके बाद ओम जिस तरह से नैवेद्य प्रदान किए जाते हैं ना, ओम प्राणाय स्वाहा, प्राणाय स्वाहा, ओम व्यानाय स्वाहा, ओम समानाय, ओम उदानाय स्वाहा, ओम समानाय स्वाहा, यहाँ पर भी गलत लिखा है। एक्चुअली ये वाला जब मैंने लिखा था ना उस समय शायद उतना ध्यान नहीं दिया था। या होता है ना दोस्तों कि कई कई समय क्या होता है थोड़ा उतना ध्यान नहीं रहता, मतलब वो विषय तो याद रहता है पर आ, किस ऑर्डर आदि में जो है मन हर समय कई समय जो है ना एकाग्रता से भ्रष्ट हो जाता है, तो उस समय ये गलती आदि हो ही जाता है। पर आप लोग जो है संपूर्ण एकाग्रता से माँ की पूजन करिएगा, तो इसलिए ओम प्राणाय स्वाहा, अपाणाय स्वाहा, ओम व्यानाय स्वाहा, ओम उदानाय स्वाहा, ओम समानाय स्वाहा। समान जो है वो हमेशा अंत में होगा। आ, कहते हुए जल घुमाकर और या फिर मुद्रा प्रदर्शन करते हुए आप धूप सेवा करें। और इसके बाद जो है आप आरती आदि, मैंने जैसे सरल आरती आदि दिखाया है, धूप सेवा के साथ जो है आरती कॉमन होता है, तो उस प्रकार से आप आरती आदि करिएगा दोस्तों। और पुष्पांजलि आदि के मंत्र जो है ऑलरेडी हमारे चैनल में जो है वो है, आप लोग वहाँ के डिस्क्रिप्शन में चेक करिएगा, वहाँ पर पूरा मंत्र दे दिया गया है। निष्काम और सकाम जो मंत्र है वो दोनों ही वहाँ पर पूरा डिस्क्राइब किया गया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स ना हमेशा आप लोग वीडियो के साथ चेक किया करें, उसमें देखिएगा इन सारी चीज़ों का जो है ना आपको मिल जाएगा। आप लोगों के जो भी सारे ऐसे मंत्र आदि के विषय है उसका समाधान वहीं पर आप लोगों को मिल जाएगा। तो दोस्तों यही था आप लोगों का रिक्वेस्ट था इसके ऊपर, तो मुझे लगा कि आप लोगों के लिए एक वीडियो इसके ऊपर बना देते। ये सारे वीडियो ना छोटे बनाए नहीं जा सकते, मतलब आ, कई सारे विषय आ जाते हैं इसमें और कई सारी चीज़ों को कन्फ्यूजन दूर करना पड़ता है, तो थोड़ा लंबा हो ही जाता है ये वीडियो। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।